खबर उत्राखन से है जहां पर उत्राखन में शिक्षकों के तबादलों में जम कर खिल हुआ है वहीं परवते इलाकों की जनपदों में सतर फीज़ी शिक्षकों के पद को भरे बगार विभाग ने चार जिलों के मैदानी इलाके में चहेते शिक्षकों के तबाद लेकर डाले वहीं 40-50 फीज़ी दिव्यांग शिक्षकाओं की विभाग ने सूधु तक नहीं ली हैरानी की बाद तो ये है कि मुख्य सच्चिफ के अधक्ष्टा में गठिद समीती में भी इनके तबादो का प्रस्ताफ नहीं भेजा गया परिशिक्षा बंत्री आर्विंद पार्डे का कहना है कि मुख्य सच्च्चफ की अधक्ष्टा में गठिद कमीटी ने शिक्षकों के तबादले किये हैं साथ ही शिक्षकों के तबादलों को लेकर हाई कोट ने जो आदेश दिये हैं विभाग में उसका पालन किया जाएगा तो बड़ी खबर आपको बता दे धारदूर का इमामला है जहां से शिक्षा विभाग में कि इस तरह से शिक्षकों के तबादलों में ये थांदली चली है इसकी जानकारी यहाँ पर मिली है और कहा जा रहे कि 70 फीजदी ऐसे शिक्षकों के पद अब भी खाली हैं लेकिन दिया गया है और सौरव भाटिया देहरदून से हमारे साथ हमारे सयोगी जुड़ गये है सौरव ये एक बड़ा काई न कई खे जो है शिक्षकों के तबादले को लेकर सामने आया है कोई अभी इस पर शिक्षा विभाग की तरफ से रियाक्शन सामने आया है कि इन पर शिक्षकाओं का तबादला नहीं किया गया है जो जरुत मन थे उससे लगता है कि जो गंबीरता थी विभाग की वो कई नगे खतम होती चली जा रही है क्योंकि कॉंग्रेस सरकार के दोरान ये आरोब लगाते थे कि राज्ये में तबादला उद्ध्यों की तरह परे चारी 212 सिक्षा विभाग में बैतर शिक्षा देने का दावा कर रहे हैं और काई जारहे है कि जो 40-45 पीज़ी तबादले हैं दिवांग शिक्षकाओं की विभाग नहीं आपर सूध भी नहीं ली है तो क्या उनकी बहतरी के लिए उनकी सुविधाओं के लिए भी अब भी हाँ पर आक्शन प्लान ये तियार किया जाएगा जो कारवाई होगी इसमें खास ख्याल लखा जाएगा इसका देखें क्योंकि चीप सेकेटरी की कमेटी को शिक्षा विभाग के द्वारा जो एक सूची बेजी गई थी उसी में से तबादे किये गए लेकिन जो विकलांग शिक्षक शिक्षक शिकाये थे जो गंभीर बीमारियों से ग्रसिव शिक्षक थे उनके जो है सूची नहीं बेजी गई आयसे में विभाग की उस सूची पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि आखिरकार विभागी अधिकारी किस तरीके से जो है किस लोगों को भी तबादलों का लाब मिल सकें जी चली फिलाल बहुत दन्यवाद आपका सौर अरभ हमारे सा जुनने के लिए